मित्रों, Diwali में कुछ ही दिन शेष हैं। आप तमाम सारी तैयारी करने में व्यस्त होंगे, लेकिन इन सब के बीच अगर आपको धन संबंधित दिक्कतें परेशान कर रही हैं या फिर आप काफ़ी लंबे समय से धन संबंधित समस्याओं से जूझ रहे हैं, तो मान लीजिए इन सारी समस्याओं को दूर करने का वक्त नज़दीक ही है। जी हाँ, इस Diwali आप तीन उपाय आजमाकर धन संबंधित तमाम दिक्कतों से राहत पा सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं। मित्रों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और हमारे लेटेस्ट video देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो चलिए जान लेते हैं पहला उपाय। Diwali के दिन लक्ष्मी पूजन के बाद सभी कमरों में शंख और घंटी जरूर बजाएं। इसके अलावा दीपावली पर दीपक में लौंग डालकर जलाएं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसा करना अत्यंत शुभ होता है, लेकिन ध्यान रखें दीपक जलाने के बाद हनुमान जी की आरती करना ना भूलें। इसके बाद उस दीपक को घर के पूजा घर में या फिर हनुमान जी के मंदिर में रख दें। मान्यता है ऐसा करने से धन संबंधित समस्याएं दूर हो जाती हैं। अब जान लेते हैं दूसरा उपाय। दीपावली के दिन माता लक्ष्मी को चने की कच्ची दाल चढ़ाएं। इसके बाद में माँ लक्ष्मी को प्रणाम करके उसे पीपल के वृक्ष में चढ़ा दें। मान्यता है ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा होती है। इसके अलावा इस दिन किसी भी मंदिर में झाड़ू का दान अवश्य करें। ऐसा करने से तमाम सारी धन संबंधित समस्याएं दूर हो जाती हैं। अब जान लेते हैं तीसरा उपाय। Diwali के दिन किसी भी शिव मंदिर में जाएं और शिवलिंग पर अपराजिता के पुष्प और अक्षत चढ़ाएं। लेकिन इस बात का विशेष ध्यान रखें कि अक्षत में प्रयोग किए जाने वाले चावल का कोई भी दाना टूटा नहीं हो। इसके बाद भोलेनाथ से और माता लक्ष्मी से कृपा पाने के लिए प्रार्थना करें। मान्यता है ऐसा करने से जीवन में पर्याप्त धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाती हैं। यह उपाय आप दीपावली या देवउठनी ग्यारस पर भी कर सकते हैं। मित्रों, अगर video पसंद आया तो video को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।